ग्वालियर में पती ने अपनी पतनी की गला दबा कर हत्या करने वाले आरोपी पती को पुलिस ने पकड़ लिया है हत्या करने का कारण पतनी के चरित्र पर पती को शक होना था वहीं पती पतनी की लाश को कमरे में छोड़ कर फरार हो गया था वही पुलस मामले की जांच में जुट गई है दरसल मुराना जुला निवासी मदन सेन ने अपने बेटी जोती की शादी ग्वालियर में रहने वाले राम भरत श्रिवास के सांथ की थी राम भरत ने 3 मार्च 2020 को जोती के घर फोन पर सूचना दी थी कि उनकी लड़की की मौत हो गई है जब परिवार के लोग वहां पुल शोतम किराईक के मकान में पहुँचे जहां देखा कि जोती मृत अवस्था में एक खटिया पर लेटी हुई थी मौके पर पहुँची हजीरा थाना पुलस ने प्रारंबिक जांच और पीम रिपोर्ट में खुलासा हुआ कि मृतक जोती की गला दबाकर उसके पती राम भरत शिवास ने हत्या की है राम भरत शिवास जोती के चाल चलन पर शक करता था जिस पर आए दिन दोनों के बीच विवाद होता रहता था और पत्नी की हत्या कर पती फरार हो गया था शनिवार की सुभह मुगबीर के द्वारा सूचना पुलस को मिली थी कि पतनी की हत्या करने वाले रामभरत श्रिवास को अपने किराय के मकान के पास देखा गया है मनी पुलस ने सूचना पर आरोपी पती की घेराबंदी कर धर्द बोचा, फिलहाल पुलस ने आरोपी के खिलाफ हत्या का मामला दर्च कर उसे गिरफतार कर लिया है की गई है, जिसको की आज गरफतार किया गया है, कारण के निकल गया है, क्यों मारदा उसने? वो सराप पीता था और लड़ाई जगडा हुआ, और सक के कारण उसको हत्या है की सिस से मारदा उसने? दला दवातिया है, क्या कर भीती है? ती सो तो कपरात पंजीवत किया गया है, गरफतार कर कर लिया लेपिस कर दो